नमस्कार, divine blessings to you all. एक कमेंट वीडियो पर आया था तो थोड़ा इम्पोर्टेंट सा लगा मुझे, इस पर बात करनी चाहिए। मैं आपको कमेंट सुनाती हूँ। किसी ने ये कमेंट किया है, जब सारे लोग अपना हिसाब खुद पूरा कर रहे हैं तो फिर नरक का क्या काम है, क्योंकि जिसके साथ कर्म बने वो खुद ही आकर तकलीफ देता है। यमदूतों को तो पीटने का कोई अधिकार ही नहीं है। इस तरह का उनका कमेंट था। देखिए, मैं जो भी कुछ बताती हूँ या जो भी मेरे वीडियोस हैं वो सब मेरे अनुभवों पर आधारित हैं। जिस तरह के मैंने एक्सपीरियंस किए हैं, इतने टाइम से इस फील्ड में हूँ, अठारह उन्नीस साल हो गए हीलिंग करते हुए, और इसमें भी पास्ट लाइफ थेरेपीज़ या और हीलिंग थेरेपीज़ कराते कराते भी बहुत सारे केस किए हैं। तो हमारा हिसाब किताब सिर्फ लोगों से नहीं है, सिर्फ गिने चुने लोगों से नहीं है। हम इतने जन्म लेकर आए हैं, हर दिन हम कोई ना कोई कर्मा क्रिएट कर रहे हैं। तो एक सेशन था मेरा जिसमें कि मैंने मैम को पास्ट लाइफ में लेकर गई थी, और उसमें उन्होंने देखा था कि उन्होंने कोई साधु संत की एक पाँच छः लोगों की टोली थी, उनको वो पत्थर मारती थी। एक मेल पर्सन थी, उनको बहुत परेशान करती थी, उनका कभी लोटा छीन लेती थी, कभी कुछ सामान छीन लेती थी, और बहुत मज़ा आता था उनको। बहुत शैतान थी वो। उस लाइफ में वो एक लड़का थी, तो उन्होंने कई साल तक उन्हें ऐसे ही परेशान किया। कभी उनकी मूछ खींच लेती थी, कभी धक्का दे देती थी, पत्थर मारती थी, उनके खून निकल आते थे। और वो जो साधु संत थे वो फिर गुस्सा करते थे इन पर, कुछ कुछ बोल देते थे गलत कि तू भी ऐसे भुगतेगा, इस तरह से इस तरह से चीज़ें बोल देते थे। तो जब उन्होंने ये लाइफ छोड़ी तो उन्होंने ऐसा देखा वो सीधे यमलोक गई थी, और वहाँ पर यमराज बैठे थे सामने। उन्होंने यमराज की सारी ड्रेस को और किस तरह की उनकी पर्सनालिटी है वो सारा डिस्क्राइब किया। वहाँ बहुत सारे लोग थे, वहाँ का सारा कुछ उन्होंने डिस्क्राइब किया कि ऐसे ऐसे जगह जगह लोग खड़े हुए हैं और उनको सजाएं सुनाई जा रही हैं। तो जब इनका नंबर आया तो इन्हें भी सज़ा सुनाई गई। वो गुस्सा थे इनसे कि इन्होंने ठीक काम नहीं किया है, और उनको फिर कोड़े लगाए गए। इन्होंने देखा बहुत कोड़े मारे हैं, उबलते हुए तेल में इनको डाला गया है, आग के अंदर डाला गया है, और इनको बहुत तकलीफ़ें हो रही हैं। उसके बाद फिर इन्हें जेल में बंद कर दिया। फिर कुछ टाइम के बाद जेल से निकाला और फिर उन्होंने कहा नहीं, अभी तो इसको और कोड़े लगाने हैं, और मारो इसको। फिर बहुत मारा उनको, और ज़्यादा मारा, बहुत मारा। उन्होंने ऐसा बताया कि मुझे बहुत ज़्यादा मार रहे हैं फिर से। और उसके बाद फिर ये सजाएं देने के बाद उनको जो है, जो जन्म दिया गया वो कुत्ते का दिया गया। उन्होंने देखा कि मेरा जन्म हो गया है और मुझे कुत्ते की योनि मिली है।
तो ये जो नरक होते हैं या इनका भी रोल प्ले होता है। अब क्योंकि इन्होंने अपना कर्म इस तरह से भोग लिया था, तो इस जन्म में, प्रेजेंट लाइफ में उन्हें शारीरिक कष्ट नहीं थे, उन्हें मानसिक कष्ट मिले। क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करती, या ये अपनी चॉइस तो नहीं है, यमदूत आए जो उन्हें पकड़ के लेकर गए, तो वहाँ पर यमलोक में, नरक में जो इनको यातना मिली, उसकी वजह से जो फिजिकली इन्होंने लोगों को दुख दिया था वो भोगना इनकी पूरी हो गई। इसीलिए इनकी प्रेजेंट लाइफ में इनको सिर्फ मानसिक कष्ट हुए। अगर ऐसा नहीं होता तो इन्हें शारीरिक कष्ट भी झेलने पड़ते। ठीक है, तो एक तो ये बात हो गई कि नरक भी अपना काम करते हैं, ये जो संस्थाएं हैं ये भी लगातार काम करती हैं। अगर ये ना हो तो तो बड़ा मुश्किल हो जाए, किस तरह से झेलना पड़ेगा, भोगना पड़ेगा, वो तो फिर दुनिया ही बिल्कुल ही अलग हो जाएगी। तो ये सिस्टम्स भी काम करते हैं। अब हमारा हिसाब किताब सिर्फ पाँच छः लोगों से नहीं है, या जो हमारे आसपास है सिर्फ उत-, उतनों से नहीं है। देखो, हम अगर कोई पेड़ काटते हैं, प्रकृति के साथ गलत करते हैं, इनजस्टिस करते हैं, ठीक है, प्रकृति के साथ हमारे कैसे कर्म बंधन बनते हैं? फाइव एलिमेंट्स होते हैं, पांच तत्व, अग्नि, जल, आकाश, पृथ्वी और वायु। हर रोज हमारा प्रकृति के साथ हिसाब किताब बन रहा है। कैसे? हम व्हीकल्स चलाते हैं, कार ड्राइव कर रहे हैं, टू व्हीलर्स ड्राइव कर रहे हैं, हमारे व्हीकल से धुआं निकल रहा है, वायु तत्व खराब कर रहे हैं, हम गंदा कर रहे हैं वायु तत्व को, हिसाब किताब बन रहे हैं। हालांकि हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, बिना वाहन के फिर चलेंगे कैसे, वो अलग बात है, वो हमारी चॉइस है कि इसके बिना हम कर नहीं सकते हैं कुछ भी, तो हमें करना ही पड़ेगा। अब उसका हिसाब जो भी रिटर्न आएगा वो तो झेलना ही पड़ेगा। हम हर रोज़ कितने केमिकल्स घर में यूज़ करते हैं, साबुन है, शैम्पू है, क्लीनर्स हैं, कितने केमिकल्स, ये तो हर घर में ही यूज़ हो रहे हैं, वो सब पानी में बह कर जाते हैं, जल तत्व पॉल्यूट कर रहे हैं। जल तत्व पॉल्यूट करने के बाद वो सारा पानी जो होता है अर्थ में जाता है, पृथ्वी तत्व को पॉल्यूट कर रहे हैं, गंदा कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं। ये तो बहुत ही सिंपल, बहुत छोटा एग्जाम्पल दिया है। अगर पेड़ काट रहे हैं अपना घर बनाने के लिए तो भी प्रकृति के साथ हिसाब बना रहे हैं, क्योंकि उसके साथ इनजस्टिस हो रहा है, उसके साथ अन्याय हो रहा है। कहने के लिए हम ये कह सकते हैं कि अगर पेड़ नहीं काटेंगे तो हमारा घर कैसे बनेगा, हम कैसे रहेंगे, वो सिर्फ बहाना सा है। जो सच है वो तो है ही। अफोर्ड कर पाए या नहीं कर पाए ये अलग बात है, ठीक है। प्रकृति के साथ हमारे कर्म बनते हैं, हर रोज़ बना रहे हैं। ऐसे ही बहुत सारी सोल्स के साथ कर्म बंधन बनते रह-, चले जाते हैं। किसी के साथ हम फिजिकली कुछ करते हैं, किसी के साथ हम मन से कुछ करते हैं, किसी मन से किसी के लिए जेलसी वाली एनर्जी उसको भेजते हैं, बददुआओं वाली एनर्जी उसको भेजते हैं, कर्स वाली एनर्जी उसको भेजते हैं, कर्स कर देते हैं, तेरा तो ऐसा होगा, इसके तो ऐसा होना ही नहीं चाहिए, इसका तो वैसा होना ही नहीं चाहिए। इस तरह की लैंग्वेज हम यूज़ करते हैं मुंह से बोलकर। उसके साथ हम धागा जोड़ रहे हैं, सूक्ष्म धागा। मेरी एक वीडियो है फॉरगिवनेस वाली, उसको देखिएगा। अगर अच्छी पोजीशन पर हैं तो कितने लोगों की डांट लगा देते हैं, हर रोज़ शायद उनकी इंसल्ट करते हैं, कर्म बंधन बन रहे हैं, बनाते चले जा रहे हैं। तो सिर्फ इतनी सी सोल्स नहीं हैं जिनके साथ कर्म बंधन बन रहे हैं, बहुत हैं। ऐसे में हम हर एक के साथ इंडिविजुअली कर्म को नहीं निपटा सकते हैं। जो प्रकृति की चीज़ें हैं, जो प्रकृति के साथ इनजस्टिस हुआ है, बीमारियों के रूप में आता है, और सोल्स के साथ जो हमने किया है वो बीमारियों के रूप में आता है, हमारी ब्लॉकेजेस के रूप में आता है हमारे आ, हमारे जीवन में। कुछ सोल्स तो ऐसी भी होती हैं ना जो माफ़ कर देती हैं, कोई बात नहीं, जिसने हमारे साथ जो भी किया कोई बात नहीं, वो सब सुखी रहे, उन्होंने अपनी तरफ से धागा काट दिया। लेकिन आपने अगर उनके साथ कुछ गलत किया है तो वो रिटर्न आपको करना ही पड़ेगा, यूनिवर्स को वो रिटर्न करना पड़ेगा। देखो ये एक एनर्जी है, जैसे ही आपने कुछ किया उसका कॉन्सिक्वेंस आपकी एनर्जी में आ जाता है। अब आपको उसको हल्का करना है, अपने आप को हल्का करना है। वो एक एक्स्ट्रा चीज़ है, कर्म बंधन वो एक एक्स्ट्रा चीज़ है जो आपकी नहीं है, आपने उसको बस कैरी कर लिया है, आपको वो निकालना ज़रूरी है, आपके लिए इम्पॉर्टेंट है वो, किसी और के लिए हो या नहीं हो, आपके लिए बड़ा इम्पॉर्टेंट है। जब उस एनर्जी को अपनी एनर्जी से निकाल देते हैं तो वो कर्मा बैलेंस हो जाता है, वो कर्मा चुक जाता है। बैलेंस कैसे होता है? जब दो लोग आपस में एक कर्म से जुड़े हुए हैं और उन दोनों के बीच में इसकी भी हीलिंग हो गई, आपकी भी हीलिंग हो गई, तो वो कर्मा बैलेंस हो गया। अब जो लोग माफ़ कर देते हैं अपनी तरफ से तो वो थोड़े ना आएंगे आपकी ज़िंदगी में अपना बदला लेने के लिए, लेकिन वो कर्म जो है वो आपको चुकाना पड़ेगा। तो बीमारियां आती हैं, दुख मिलते हैं, दर्द मिलते हैं, जैसा आपने उन्हें दिया है वैसा ही, वैसी ही एनर्जी ही तो अपने अंदर चिपका रखी है आपने, चिपक जाती है, वैसा ही आप फिर सफ़र करते हैं, नहीं तो और योनियों में जाकर वो भोगते हैं। ये जो गिने चुने लोग हमारे जीवन में आते हैं, ये वो लोग होते हैं जिनके साथ रहते हुए हमें कुछ लर्न करना होता है, हमारी लर्निंग होती है। ये आप इस तरह से समझिए, जितना मैंने इतने सारे सेशंस किए हैं उसके आधार पर आपको बता रही हूँ। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे ये एक मूवी चल रही है यहाँ पर संसार में, और इस अर्थ से ऊपर अलग-अलग तरह के रेल्म्स हैं। रेल्म्स मतलब दुनियाएं हैं, अलग-अलग सूक्ष्म दुनिया हैं।
जो हम इन आँखों से, जो पांच तत्वों की बनी हुई है, हम नहीं देख सकते हैं। जब ये पांच तत्वों की आंखों को हटा देते हैं या पांच तत्वों से पार निकल जाते हैं, तब हम उनको देख पाते हैं। तो वो रेल्म्स जो हैं वो आपस में इनके कनेक्शंस होते हैं। तो जैसे हम कुछ लर्न करना चाहते हैं, अब जीवन तो लेने ही है, जन्म तो लेने ही है, तो हम उसको फायदे का बनाने के लिए कि वहाँ तो जा ही रहे हैं, हमारा ये भी फ़ायदा हो जाए तो अच्छा है, तब हम उन सोल्स को चूज़ करते हैं अपने आप ही कि ये इनके साथ हमने गड़बड़ कर दी थी, अब इस जन्म में ये हमारे आसपास आ जाएंगी। एक तो इनका कर्म भी हम चुका देंगे, कर्मा बैलेंस कर देंगे, और इससे हम ये चीज़ भी सीख जाएंगे तो हमारा दुगना फ़ायदा हो जाएगा। जो सोल होती है वो भी राज़ी हो जाती है। तो वही लोग हमारे रिश्तों में हमारे आसपास आते हैं, वो आपको याद दिलाते हैं कि कुछ अनरिजॉल्व्ड है, भूल रहे हो, उसको ठीक कर लेना चाहिए। और वो जो रिश्ता होता है ना, या जो सिचुएशंस होती हैं, आप नोटिस करना, आपको एक बेहतर पर्सन बना देती हैं। आप उससे बहुत कुछ सीख जाते हैं, अपने आप को इम्प्रूव कर लेते हैं। यही तो लर्निंग है। जब तक लर्न नहीं करते हैं तब तक वो कर्मा एंड होने पर नहीं आता है। जैसे ही हम लर्न कर लेते हैं, हम ये समझ जाते हैं कि ये हमारा ही कर्म है और हमें इसको बैलेंस करना है, इसको रिलीज करना है कर्म को, तो वो कर्म जो है उसको ठीक करने के लिए रास्ते खुलने लग जाते हैं। यूनिवर्स आपके लिए डोर्स ओपन कर देता है, जाओ और इस कर्म को चुकता कर लो। जानवरों के साथ भी हमारे कर्म होते हैं, इतने जन्मों तक आए हैं, पता नहीं किस जन्म में क्या किया है किसी जानवर के साथ। एक PLR किया था तो उसमें उन्होंने गाय के साथ अन्याय किया था, मारते थे गाय को, तो उन्हें इस जन्म में गौ दोष लग गया। उनके अपने घर में गाय जल के मर गई, गौ का दोष लग गया उन्हें, और इस दोष की वजह से बहुत सारी परेशानियां उनके जीवन में आ गई। जानवरों के साथ भी हमारे कर्म बंधन है, कीड़े मकोड़ों के साथ कर्म बंधन है। ये जो हम ऑल आउट यूज़ करते हैं या हम इंसेक्टिसाइड्स यूज़ करते हैं, इन सब का भी कर्म बनता है। जैसे हम ये कह सकते हैं कि मच्छरों से क्या हम कटवाते रहें अपने आप को, इनको हम नहीं मारें, ये तो बहुत ही ज़्यादा हमारे ऊपर हावी हो जाएंगे, हमें तो बीमारियां हो जाएंगी। सही बात है, अभी की जो सिचुएशन है हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, लेकिन कर्मा नहीं मिलेगा ऐसा नहीं होता है। अगर ऑल आउट यूज़ कर रहे हैं, मच्छरों को मार रहे हैं, या ये छोटी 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 जो इनमें इनमें भी सोल तो है ही, जान तो है ही इनमें भी। तो ये छोटी छोटी जो होती हैं, इनका जिस तरह से कर्मा मिलता है तो वो इस तरीके से मिलता है कि आपको बहुत तेज़ बुखार आ जाएगा, बहुत तकलीफ़ एकदम से हो जाएगी, कुछ चोट लग जाएगी, चोट तो छोटी सी लगेगी, दर्द बहुत ज़्यादा हो जाएगा, दो तीन दिन रहेगा अपना ठीक हो जाएगा। तो ये इस तरह से छोटे छोटे कर्मा मिलते हैं। वो हाथ के हाथ भी मिल सकते हैं, नहीं तो किसी और जन्म में भी छोटा सा मिल जाए। कर्मों की गति बड़ी गुह्य है, बहुत गुप्त गति है। अगर हम किसी का अच्छा करने के लिए या अपने डिफेंस के लिए किसी के साथ इनजस्टिस कर देते हैं, अन्याय कर देते हैं, तो जिसका अच्छा किया है उसका तो पुण्य फल मिलेगा, लेकिन जिसके साथ इनजस्टिस हो गया वो भी कर्मा ज़रूर बन जाता है। अगर ऐसा भी है कि अगर किसी के साथ अन्याय हो रहा है और आप देख रहे हैं कि हमें तो कर्म में पड़ना ही नहीं है, तो देखते हुए भी ना करना ये भी कर्म बन जाएगा कि तुम देखते रहे और तुमने किया नहीं उसका, लो कर्म हो गया। तो इस संसार में हम कर्मों से नहीं बच सकते हैं, बस उनको ऐसा हम कर सकते हैं कि जो गलतियां कर रहे हैं, बड़ी-बड़ी गलतियां कर रहे हैं, उनको रोक लें, अपने आप ज़रा रुकें, ठहरें, सोचें जीवन में क्या चल रहा है और ये क्यों चल रहा है, और अगर ये चल रहा है तो क्या मुझे इसकी चेन को लंबा करना है या यहीं पर चेन को ख़त्म करना है। रोक लूँ इसको, एक्सेप्ट कीजिए, थोड़ा सा मनन चिंतन कीजिए। जब आप ऐसा करेंगे तो ज़रूर उसमें से आप हल निकाल पाएंगे, समाधान निकाल पाएंगे। तो जो रोज़ के कर्म बन रहे हैं, एक तो उन पर लगाम लगाना, जो पिछला कराए हैं और आगे उसकी चेन बढ़ा रहे हैं उस पर लगाम लगनी चाहिए, और नए जो कर्म हैं वो सोच समझ कर बनाएं। ऐसा करने से बहुत तेज़ी से परिवर्तन होने लग जाता है। मन को शांत रखें, अपनी ऊर्जाओं को बढ़ाएं। एक तो ऊर्जाओं को वेस्ट होने से रोकें। ये जो रील्स वगैरह होती हैं, ढेर सारी एनर्जी इसमें आपकी जाती जाती है, बहुत जाती है। कई सारे लोगों की जो जिनका मुझे पता लगा कि बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं इन सब चीज़ों में, सोशल मीडिया ये सब में, तो उनकी जब मैंने एनर्जी वापस कराई वहाँ से, इतनी ढेर सारी एनर्जी वापस उनके अंदर आई, ढेर सारी एनर्जी, उन्होंने ऐसा फील किया, इतना ऐसा लग रहा है कि जैसे हम अब वैसे हो गए हैं जैसे थे, अब ठीक लग रहा है। ये सारी चीज़ें बहुत वेस्ट करती हैं एनर्जी को। जिन चीज़ों में आप देखने में समय लगा रहे हैं, आंखों से ऊर्जा जा रही है, मुंह से ऊर्जा आपकी वेस्ट हो रही है, जितना ज़्यादा आप बोलते हैं, बात करते हैं, उतनी ऊर्जा वेस्ट हो रही है। अब अगर मुंह से अच्छे शब्द निकल रहे हैं तो वो ऊर्जा जो निकलेगी, एक तो कम निकलेगी और अच्छी निकलेगी, जो कि फ़ायदा ही करेगी।
अगर जो मुंह से शब्द निकल रहे हैं वो शब्द भारी हैं, निंदा वाले हैं, जेलसी वाले हैं, गुस्से वाले हैं, तो बहुत सारी ऊर्जा एक बार में आपकी निकलेगी, जल्दी आपकी एनर्जी कम होने लग जाएगी। जो लोग बहुत गुस्सा करते हैं, बहुत ज़्यादा लोगों की बुराई भलाई में लगे रहते हैं, शिकायतें ही शिकायतें करते रहते हैं, उनकी अपनी अंदर से ऊर्जाएं बहुत कम होती हैं, मतलब एनर्जी बहुत कम होती है, ताकत कम होती है उनके अंदर, ऊर्जा की ताकत। वैसे और नेगेटिविटीज़ और होती हैं, लेकिन अपनी जो प्योर एनर्जी है, पवित्र ऊर्जा है, बहुत सुंदर ऊर्जा है, वो बहुत कम हो जाती है। हम सब स्पिरिचुअल सोल्स हैं, सब लोग बहुत प्योर हैं, बहुत अच्छी सोल्स हैं, लेकिन ये जो ऊट पटांग एनर्जीज हैं जो हमारी नहीं हैं, उन्हें अपना समझ के हमने बहुत चिपका रखा है अपने ऊपर, लेयर्स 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 में लेयर्स में बहुत सारे चिपका रखा है। उसकी वजह से जो हमारी अपनी खूबसूरती थी, जो हमारी अपनी क्वालिटीज़ थी सुंदर सुंदर, वो सारी ढक गई हैं। अब अपने आप को वापस पाने के लिए क्लीन करना पड़ेगा। आप सब बहुत पावरफुल सोल्स हैं, ये छोटी मोटी सिचुएशन है आपके आगे। अगर आप जो आप हैं एक्चुअली हैं, उसके सामने ये परिस्थितियां आएंगी, ऐसे लोग आएंगे, कुछ भी नहीं है आपके आगे। क्यों इतना ज़्यादा आपको नुकसान कर देती हैं? क्योंकि एक तो आप, आप नहीं हैं, इतनी सारी वजन वाली एनर्जीज आपने अपने ऊपर लगा रखी हैं, चिपका रखी हैं, उससे बहुत वीक हो गए हैं। वीक होते हैं तो परेशान होते हैं, परेशान होते हैं तो रिएक्ट करते हैं, और रिएक्ट करने से कर्मा को और ज़्यादा बढ़ा लेते हैं। क्लीन कीजिए अपने आप को, बाहर निकालिए जो आप हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.